पुलिस और गैंग्स्टर अंकित भादू की बीच फाइरिंग कार में सवार होकर सादूर शेतर में नजर आया फाइरिंग करते हुए खेतों में भागा पुलिस पिछे श्री गंगानगा सादू शहर इलाके में आज रवीवार दोपहर गैंग्स्टर अंकित भादू के आने की सूचना पर पुलिस हरकत में आ गई गैंग्स्टर पुलिस पर फाइरिंग करते हुए खेतों की तरफ फरार हो गया पुलिस ने जिले भर में सगन नाकबंदी करवाई है पुलिस कप्तान योगेश यादव के नेतरत्व में पुलिस अधिकारी खेतों में गैंग्स्टर की तलाश में जुटे हुए हैं मौके पर मौझूद कुछ मीडिया कर्मियों ने सूचना दी है कि पंजाब पुलिस के जवान भी पहुँच चुकी है बिकाने रेंज के आई जी मन दिनेश ने बताया कि पुलिस पर फाइरिंग करने वाला गैंग्स्टर अंकित भादू था हर्याना और श्री गंगानगर पुलिस उसके पीछे लगी हुई है मिली जानकारी के अनुसार गंगानगर पुलिस को सूचना मिली के एक कार में संदिग्द व्यक्ति सादू शहर की तरफ आ रहा है यह संदिग्द यूवक गैंग्स्टर अंकित भादू हो सकता है इस उचना पर पुलिस ने जब सादू शहर अबोहर चौराहे पन नाकबंदी की तो कार में सवार यूवक पुलिस पर फाइरिंग कर खेतों की तरफ भाग गया पुलिस की टीम उसके पीछे दोड़ पड़ी एक खेत में खड़े ट्रेक्टर को अग्यात बदमाश ने स्टार्ट करने का प्रयास किया लेकिन ट्रेक्टर स्टार्ट नहीं होने पर उसने फाइरिंग करके ग्रामिनों को डरा दिया अग्यात यूवक वहां खड़े बाइक को लेकर फरार हो गया पुलिस ने पीछा किया तो वह सादू शहर इलाके में ही किसी मंदिर के पास बाइख छोड़ कर खेतों की तरफ फरार हो गया पुलिस अदिक्षा की योगेश यादव ने बताए कि इसकी तराश की जा रही है शाम तक खुलासा होने की संभावना है परेंदर दोटी और काथी क्रीड वारे अपने यो पूंक यह प्ताया है तरफ वह आगे वहाँ से निकल कि अखुझी यह हो अगे ता इस हसे